बेशक भाजपा को आज cabinet में पुरानी पेंशन बहाली का मुख्यमंत्री ठाकुर सुखविंदर सिंह सुक्खू का फैसला रास नहीं आया और प्रदेश भाजपा अध्यक्ष सुरेश कश्यप इस फैसले को लेकर जनता को बरगलाने और भटकाने की बात कह रहे हैं। लेकिन himachal प्रदेश में जिस तरह से आज ठाकुर सुखविंदर सिंह सुक्खू की पहली cabinet में ही इस फैसले का स्वागत हुआ है, उससे एक बात तो स्पष्ट है कि himachal प्रदेश में बहुत बड़े स्तर पर न सिर्फ सरकारी कर्मचारियों का बल्कि आम आदमी का विश्वास भी फिलहाल सुक्खू जीत चुके हैं। इतना ही नहीं, ठाकुर सुखविंदर सिंह सुक्खू ने himachal के सभी अनाथ बच्चों को आज लोहड़ी के खास पर्व पर पाँच पाँच सौ रुपए भी दिए, जो कि himachal प्रदेश ही नहीं बल्कि पूरे देश के इतिहास में पहली बार हुआ है। यही कारण है कि ठाकुर सुखविंदर सिंह सुक्खू से अब himachal की जनता को आस बढ़ने लगी है और आस के चलते ही आने वाले समय और आने वाले उनके फैसलों के ऊपर जनता की निगाहें हमेशा टिकी रहेंगी। जिस तरह से आज उन्होंने कर्मचारियों का विश्वास जीता है, इसे न सिर्फ मास्टर स्ट्रोक कहा जा सकता है बल्कि इस बात का एहसास भी हो जाता है कि सुक्खू धाकड़ फैसले लेने की क्षमता रखते हैं। पूरे प्रदेश में सुखविंदर सिंह सुक्खू के फैसलों की चर्चा जारी है और लोग उन्हें एक नए दौर के मजबूत मुख्यमंत्री के रूप में देख रहे हैं। प्रदेश के मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने लोगों के दिलों में एक नायक के तौर पर पहचान बना ली है। 13 जनवरी 2023 यानी आज के दिन प्रदेश में लोहड़ी का जश्न मनाया जा रहा था। सचिवालय के बाहर सैकड़ों कर्मचारी ढोल नगाड़ों के साथ cabinet के फैसले का इंतजार कर रहे थे, क्योंकि अंदर प्रदेश सरकार की cabinet की पहली बैठक चल रही थी। उम्मीद ही नहीं, भरोसा था कि प्रदेश के कर्मचारियों को आज ओल्ड पेंशन स्कीम बहाल हो जाएगी। जैसे ही अढ़ाई बजे cabinet की बैठक खत्म हुई तो उसमें ओल्ड पेंशन स्कीम को दोबारा बहाल करने का ऐतिहासिक फैसला सुनाया गया। सुखविंदर सिंह सुक्खू जो भी कह रही हैं उसे करके दिखा रहे हैं। ये कोई पहला फैसला नहीं है, पहले भी इस तरह के ऐतिहासिक फैसले ले चुके हैं। जिस तरह सुखाश्रय योजना शुरू हुई है वो भी एक नायक का क्लियर विजन और स्टैंड है। 20 साल बाद ओल्ड पेंशन योजना को लागू करना इतना आसान नहीं था, लेकिन नायक के दिमाग में जो प्लान होता है उसे जमीन पर लागू करने का हुनर और पॉलिटिकल विल दोनों है। इसीलिए कहा जा सकता है कि सुक्खू सच में नायक है।